केंद्र व प्रदेश सरकार द्वारा संचालित शक्तिवंदन अभियान के अंतर्गत चाय पर चर्चा कार्यक्रम विकास खंड अल्हैपुर धामपुर के डवाकरा हाल में मुख्य अतिथि नहटौर विधायक ओम कुमार व विशिष्ट अतिथि ब्लॉक प्रमुख क्षमा हेमलता चौहान की गरिमामयी उपस्थिति में आयोजित किया गया। कार्यक्रम में ब्लॉक प्रमुख क्षमा हेमलता चौहान द्वारा अपने संबोधन में केंद्र व राज्य सरकार द्वारा महिलाओं को दिए जाने वाले सम्मान के बारे में विस्तार से बताया गया, जिसमें उनके द्वारा बताया गया कि केंद्र व राज्य सरकार द्वारा भारतीय नारी को विभिन्न योजनाओं जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, सुरक्षित मातृत्व आश्वासन सुमन योजना, कन्या सुमंगला योजना, मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना, फ्री सिलाई मशीन योजना, महिला सम्मान बचत पत्र योजना, महिला समृद्धि योजना, ग्रामीण आजीविका मिशन योजना, स्वयं सहायता समूह से स्वरोजगार योजना, उज्ज्वला योजना आदि योजनाओं से महिलाओं के समाज में सम्मान और उत्थान को लेकर कार्य किया जा रहा है। कार्यक्रम में नहटौर विधायक ओम कुमार द्वारा केंद्र व राज्य सरकार के द्वारा पिछले दस वर्षों में महिलाओं के विकास को लेकर जो कार्य किए जा रहे हैं उनकी जानकारी दी गई। उन्होंने बताया कि प्रदेश की महिलाओं बेटियों को बेहतर सुविधाएं और उनकी समस्याओं का तेजी से समाधान करने के लिए वन स्टॉप सेंटर और महिला शक्ति केंद्र समन्वय से कार्य कर रहे हैं तथा प्रदेश में महिलाओं को बम्पर नौकरियां दी जा रही है। इसके पश्चात कार्यक्रम में विकास खंड धामपुर की ग्राम पंचायत किरारखेड़ी में मुमताज, अलादीनपुर भोगी में कौशल्या, नवादा केशो में ज्योति, नवादा सैदपुर जलाल में ममता, नंगली लाइन में सोनम, तीबड़ी में शिखा राजपूत, अल्हैपुर में मनोरमा गौतम, ढक्का कर्मचंद में रश्मि, नरुल्लापुर उदयचंद में प्रीति तथा बालकिशनपुर में ममता को uttarpradesh राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन द्वारा संचालित समूहों में उत्कृष्ट योगदान के लिए नहटौर विधायक ओम कुमार तथा ब्लॉक प्रमुख क्षमा हेमलता चौहान द्वारा शक्तिवंदन सम्मान पत्र वितरित कर सम्मानित किया गया। इस दौरान कार्यक्रम में क्षेत्रीय मीडिया प्रभारी अनीता चौहान, नीरज प्रताप सिंह, पूर्व धामपुर नगरपालिका चेयरपर्सन लीना सिंघल, महिला मोर्चा जिला महामंत्री अनामिका जैन, जिला मंत्री पुरुषोत्तम अग्रवाल, मिथिलेश, सरकड़ा मंडल अध्यक्ष भूपेंद्र सिसोदिया आदि मौजूद रहे। Bureau report.